चैनल को Subscribe करें और बने Shubham Breeding Farm family का हिस्सा।
हेलो भाइयों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Shubham breeding farm. तो भाइयों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो यह है कि Finch Bird ki Colony Breeding करवाना ज़्यादा सक्सेस है या फिर one by one cage breeding करवाना ज़्यादा सक्सेस है। तो भाइयों, वीडियो को अंत तक पूरा ज़रूर देखना क्योंकि वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। हाँ तो भाइयों, Finch Bird ki Colony Breeding करवाना भी सक्सेस है और Finch Bird की one by one cage breeding करवाना भी सक्सेस है। बस भाइयों यह है कि कॉलोनी के अंदर हमको प्रोग्रेस कम देखने को मिलती है बजाय one by one cage breeding के, क्योंकि भाइयों उसका भी एक रीज़न है कि Finch Bird कॉलोनी के अंदर खेलना ज़्यादा पसंद करता है। और अगर मान लीजिए Finch Bird ने कॉलोनी के अंदर चार चार करके बच्चा निकाला है तो वो अपने चारों बच्चों को अच्छे से फीड नहीं करा पाता है या अपने बच्चों को अच्छे से पाल नहीं पाता है। इसके अलावा भाइयों दूसरी तरफ देखा जाए कि one by one cage breeding के अंदर, तो भाइयों one by one cage breeding के अंदर होता क्या है कि Finch Bird को खेलने के लिए ज़्यादा जगह नहीं मिलती है और दूसरी बात उसके आसपास कोई और पेयर बर्ड्स का नहीं रहता है जिसके साथ वो खेल सके। तो भाइयों Finch bird one by one cage के अंदर आता है और दाना पानी खा के और वापस अपने टोकरी या ब्रीडिंग बॉक्स के अंदर जाकर बैठ जाता है और अपने बच्चों के ऊपर ही अपना ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देता है और अपने बच्चों के साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताता है। तो उनको अच्छे से फीड भी कराता है और उनको अच्छे से पालता भी है। इसके अलावा भाइयों Colony Breeding के अंदर एक और हमको देखा जाए तो नुकसान देखने को मिलता है कि Finch Bird क्या करता है कि मान लीजिए Colony Breeding के अंदर किसी Finch Bird ने अंडा दे रखा है तो उसकी टोकरी के अंदर जाकर दूसरा Finch Bird घुस जाता है और नेस्टिंग मटेरियल निकाल के ले आता है और अपने बॉक्स के अंदर लाकर जमाने लग जाता है। तो भाइयों यह प्रॉब्लम भी हमको Colony Breeding के अंदर देखने को मिलती है। इसके साथ ही भाइयों कॉलोनी के अंदर Finch Bird एक और प्रॉब्लम करता है कि अगर किसी Finch Bird ने अंडा दे रखा है तो अंडा देने के बावजूद भी Finch Bird क्या करता है कि नीचे जाता है ज़मीन पर। अगर मान लीजिए कोई भी तिनका पड़ा हुआ है या कोई भी कागज़ वगैरह कुछ भी पड़ा हुआ है, अगर आप उनको पालक वगैरह कुछ भी खाने के लिए डालते हैं, पालक मेथी, तो वो उन पालक मेथियों को भी उठाकर ले आता है और अपने अंडों के ऊपर लाकर उसके ऊपर भी नेस्टिंग करने लग जाता है, जिस कारण क्या होता है कि उसके फर्टाइल अंडे भी नेस्टिंग मटेरियल के नीचे दब जाते हैं और वो ख़राब हो जाते हैं। तो यह नुकसान भी हमको Colony Breeding के अंदर देखने को भी मिलता है। इसलिए भाइयों ज़्यादा success one by one cage breeding ही है।
इसके अलावा सबसे बड़ी बात भाइयों मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर हमारे कोई भाई जॉब करते हैं तो उनके लिए Colony Breeding करवाना ही सबसे ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि Colony Breeding के अंदर हमको अपने बर्ड्स को कम टाइम देना पड़ता है, जबकि one by one cage breeding के अंदर हमको देखा जाए तो अपने बर्ड्स को बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ता है। अगर मान लीजिए किसी भाई ने हंड्रेड पेयर की कॉलोनी लगा रखी है तो बहुत से बहुत उसको भाइयों पूरे दिन में अपने बर्ड्स के लिए 20 मिनट का टाइम देना पड़ेगा, इससे ज़्यादा टाइम नहीं देना पड़ेगा। और दूसरी तरफ देखा जाए तो भाइयों अगर मान लीजिए किसी भाई ने हंड्रेड पेयर का one by one cage breeding setup लगा रखा है तो भाइयों उसको कम से कम भी नहीं तो अपने बर्ड्स के लिए डेढ़ से दो घंटा देना ही पड़ेगा। क्योंकि भाइयों one by one cage breeding कराने में आपको क्या करना पड़ता है, जब आप दाना पानी बदलने के लिए आते हो अपने सेटअप पर तो आपको हर एक खाने का गेट खोलना पड़ता है और उनका दाना पानी बदलना पड़ता है। तो भाइयों ऐसा अगर आप हंड्रेड पेयर के लिए यही प्रोसेस करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम अपने बर्ड्स के लिए देना पड़ता है।
तो भाइयों मैं आपको यह भी बता देता हूँ कि अगर हमारे कोई भाई Colony Breeding कराना चाहते हैं तो भाइयों वो Colony Breeding भी करवा सकते हैं। भाइयों ऐसी बात नहीं है कि Colony Breeding कराने पर आप सक्सेस नहीं होगे। भाइयों आप Colony Breeding कर, करवाने पर भी सक्सेस तो होगे और आपको प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि भाइयों Finch Bird एक ऐसा बर्ड है, आप उसकी Colony Breeding कराओ या one by one cage breeding कराओ, आपको प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा। लॉस उठने का भाइयों दूर दूर तक कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। और भाइयों Colony Breeding कराने पर भी आपको कम से कम भी नहीं तो दो से तीन करके बच्चा देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो भाइयों वीडियो ज़्यादा लंबी हो रही है, आज की वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। उम्मीद है भाइयों आपको वीडियो पसंद आई होगी, और अगर मुझसे कोई वीडियो के अंदर कमी रह गई हो तो प्लीज़ छोटा भाई समझ के माफ़ कर दें। और भाइयों प्लीज़ चैनल को Subscribe ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं आपके लिए हर रोज़ एक Finch Bird को लेकर नई वीडियो लाता रहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद भाइयों।